भारत मालदी विवात के बीच इन दिनों एक पतंग व्यापारी खुब छाया हुआ है जिसके हर तरफ चर्चा हो रही है इसकी वज़य ये है कि पतंग कारोबारी की अभी तक की सारी पतंगे बिख चुकी है इस पतंग कारोबारी का नाम देविंद्र गुपता है और ये लखनव से है दरसल मकर संक्रांती के दिन लोग जम कर पतंग उडाते हैं ऐसे में देविंद्र गुपता ने इस बार पिया मोदी की 24,000 पतंगे मंगवाई और हैरानी देखिए मालदी विवाद और राम मंदिर के वज़े से हर तरब च्छाए पिया मोदी की पतंग लेने के लिए लोगों की भीड इस कदर उम्री की कारोबारी का उन्हें संभालना ही मुश्किल हो गया कारोबारी का कहना है कि सिर्फ दो दिन में ही उनकी सारी पतंगे बिख चुकी है और अभी सिर्फ और सिर्फ हजार ही बची है अब ये तो जैसे अब इनका अचेवेंट जो भी है नरीद मोदी जी का चंदर्यान का है तो उसके लिए पतंगे आई है लोगों में रिमांड है और उनका दोजार चौबिस का मिशन है जीतने का उसकी रिमांड है तो उसी साफ से पतंग बनाई गई है कि लोगों को जो आ पतंगे पेश लडाते हैं और हो सकता है इस बार तो यह कि अधिया भी हो रहा है साइद फैजाबाद में हो रहा है शाय मेरे क्याल से बहुत बड़ा आई जी का ठीक से मुझे याद नहीं शाय फैजाबाद का ही है मामला तो बहुत अच्छा आयोजन पतंग का पढुको में कह सकते हैं मेरे पास करीब थी चौवीजार पतंग सायद मेरे कहल से अब हैगा नहीं है बहुत रिमान है तो पतंगे बहुत जल्दी आजाएंगी जैसे-वर संगरादी हो जाएगी वैसे वह आ जाएंगी वैसे येलों काइट हैं और शब्यंवरी आरे शेक् पतंग कारोबारी का कहना है कि इस बार मकर संक्रांती पर आसमान में चारो ओर मोधी काइट ही नजर आएंगी मोधी काइट की इतनी भारी डिमांड है कि सरफ दो दिनों में ही उनका स्टॉक पूरी तरीके से खाली हो चुका है मोधी काइट में चंद्रायान की जलक के साथ साथ मिशन 2024 और पियम मोधी की अब तक की सभी अचिवमेंट्स को दर्शाया गया है ये पतंगे भगवा रंग के साथ साथ अलग अलग रंगों में भी तैयार करवाई गई है और इनकी कीमत सिर्फ और सिर्फ पांच रुपे रखी गई है ताकि हर कोई इसे खरीच सके